हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल पे। तो कैसे हैं आप सब? तो मैंने यहाँ पे Homemade Ghee बना के तैयार किया है। तो मैंने इसको किस तरीके से बनाया है, चलिए चलते बनाने की और और ये थ्री इन वन रेसिपी है। तो ये इजीली बन जाता है पंद्रह मिनट में। तो प्रोसेस करते हैं मलाई निकालने से। तो यहाँ पे मैंने दूध गरम करके फ्रिज में रख दिया था दो तीन घंटे के लिए। फिर मलाई जमने के बाद मैंने इस तरीके से स्पून से हल्के हाथों से निकाल के रख लिया है। और ये मेरे एक सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने मुझे ये रिक्वेस्ट किया था कि मैं मलाई कैसे स्टोर करती हूँ, तो मैं उन्हीं के कहने पे ये दिखा रही हूँ। तो देखिए ये दूसरा दिन है, दूसरा दिन भी मैं इसी तरीके से स्टोर कर लूँगी। चम्मच से हल्के हाथों से सिर्फ इस तरीके से निकाल लेना है। और आज ये लास्ट है क्योंकि कुछ ज़्यादा दिन होने के बाद इसमें स्मेल भी आ सकती है। तो ये दस से पंद्रह दिन, हाँ पंद्रह दिन हो गया था। तो इसको मैं हाथ से या फिर हैंड ब्लेंडर से नहीं निकाल रही हूँ। आज मैं इस तरीके से आपको जल्दी जल्दी आपको निकाल के घी बना के बता रही हूँ। और ये इजीली अच्छी तरीके से निकल जाते हैं, इसमें हाथ भी दर्द नहीं होता है। क्योंकि आज थोड़ा सा मेरा तबीयत कुछ अच्छा लग नहीं रहा था तो मैं हैंड ब्लेंडर का यूज नहीं कर रही हूँ। आज मैं इलेक्ट्रिक ब्लेंडर से ही निकाल रही हूँ। ये इजीली पाँच मिनट में बन के हो जाते हैं तैयार। देखिए बस पाँच मिनट आपको इस तरीके से सिर्फ हाथ में रख के ही घुमाना है, हो जाता है। देखिए हो गया है बटर तैयार। और आप अगर चाहो तो और दो मिनट तक इसको चला लीजिए, लेकिन मैंने थोड़ा सा हाथ से भी इसको किया है। तो पाँच छः मैंने इसमें बर्फ़ का क्यूब डाल दिया है और हाथ से एक दो मिनट तक कर लेंगे, घुमा लेंगे तो इजीली ये बटर निकल जाता है अच्छी तरीके से। और आपके पास अगर टाइम नहीं है तो ब्लेंडर आप जिस तरीके से यूज कर रहे हो बस दो मिनट और चला लीजिए। मैंने थोड़ा सा हाथ भी इसमें लगा दिया और हाथ तो गंदे यहाँ हो गए हैं, कोई बात नहीं। तो इसमें फिर से मैंने तीन चार बर्फ़ के क्यूब डाल दिए हैं, क्योंकि जब आप मलाई निकालते हो ना तो ये मलाई ठंडा रहता है, ठंडे पानी में आप डालिए, क्योंकि आप नॉर्मल या फिर थोड़ा सा गर्म पानी में डालेंगे तो ये पिघलने लगता है। तो कोशिश करिए कि या तो चिल्ड पानी रहे या फिर उसमें आप बर्फ़ का क्यूब डाल दीजिए। तो देखिए बस एक से दो मिनट तक मैंने हाथ से चलाया और अपने आप ये गोल, गोला बन जाता है हाथ से, देखिए इजली बटर का। तो आप इस स्टेज में आप इसको अच्छी तरीके से छान के और इस पानी में डालते रहिए। आप एक दो पानी से धो लीजिए, क्योंकि हो सकता है घी में स्मेल आ जाए, क्योंकि पंद्रह दिन का इतना मलाई हो गया था। और आप इसको अच्छी तरीके से फ्रीजर में रख के स्टोर कर सकते हैं। आप चाहो तो पाँच छः दिन तक आप महीनों इसको स्टोर कर सकते हैं। ये पंद्रह दिन में मैंने इसको निकाल लिया है। तो देखिए कितना अच्छा से बटर ये तैयार हो गया। आप चाहो तो इस बटर को भी स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि मार्केट में आप लोगों को, हम लोगों सबको पता ही है कि कितना महँगा बटर आता है। आप इसको अच्छी तरीके से धो के बर्फ़ के पानी में धो के इसको आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। बटर आप ये बटर भी यूज कर सकते हैं, होममेड बटर बहुत अच्छा है। फिर मैंने बर्फ़ का तीन चार क्यूब इसमें डाल दिया है अलग पानी में, फ्रेश पानी में। फिर इस पानी से मैं इस पानी में डाल के अच्छी तरीके से फ्रेश से धो लूँगी। देखिए एकदम बिल्कुल भी नहीं लग रहा है हाथ में। तो अब बर्फ़ का क्यूब ज़रूर डालना या फिर ठंडा पानी डालना। तो देखिए इजली ये हो रहा है। और आप बताना कि आप किस तरीके से घी निकालते हो। तो सारे जो ये गोले हैं ना मलाई के, सबको इसको अच्छी तरीके से मैं धो लूँगी और ये इजीली Homemade Ghee, परफेक्ट घी बन के रेडी हो जाता है। और मार्केट का भी घी तो इतना फ्रेश नहीं रहता और इतना अच्छा सा गुड स्मेल भी नहीं आता है। जल्दी से होममेड ये सॉरी बाज़ार का जो घी है ख़राब हो जाता है। आप इस बटर को स्टोर करके रख सकते हैं। तो आप इस मलाई से तीन चार तरह के चीज़ बना के तैयार कर सकते हो। एक तो ये बटर ही आप स्टोर करके रख लीजिए, मलाई से बटर निकल गया, ये एक रेसिपी तो हो गया। देखिए पानी क्लीन हो गया एकदम, बिल्कुल भी हाथ में नहीं लग रहा है। तो इधर मैंने गैस को ऑन किया है और कढ़ाई को रख दिया है और इसको इस तरीके से तोड़ लेना है। और ये इजीली पंद्रह मिनट में घी आपका बन के रेडी हो जाता है। आप हैंड ब्लेंडर का यूज अगर करते हैं तो थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन अगर आप इलेक्ट्रिक ब्लेंडर का यूज करते हो तो पाँच मिनट उसमें लगता है, दस मिनट इस घी में। और इधर मैंने इस तरीके का जो ये घी निकला था ना, सॉरी ये छाछ जो निकला था, इधर भी रख दिया है पनीर बनने के लिए। आप चाहो तो अगर कम दिन का ये है छाछ तो आप पी भी सकते हो इसमें काला नमक, ब्लैक पेपर सब डाल के, लेकिन ये पंद्रह दिन का हो गया था तो इसमें स्मेल भी आ सकता है, तो इसका छेना बना लेना है।
और ये छेना अच्छी तरीके से इजली कुछ भी डालने की इसमें ज़रूरत भी नहीं रहती, सिर्फ आप गैस पे रखिए और छेना फट जाता है एक से दो मिनट में। और इधर घी को भी बीच बीच में मैं चला ले रही हूँ। तो देखिए ये फट भी गया है। बस एक मिनट के लिए और इसको अच्छी तरीके से सेपरेट होने के लिए छोड़ दीजिए और इधर बीच बीच में घी चलाते रहिए। तो यहाँ पे दो तरह का रेसिपी बन के एक बार ही रेडी हो रहा है। तो ये बन के हो गया है रेडी, देखिए तैयार हो गया। तो हो गया ना एक बटर उसको जो स्टोर करके रख सकते हो एक रेसिपी। और मैंने नहीं रखा, मुझे घी की ज़रूरत ही थी तो मैं सारे का घी बना रही हूँ। तो इधर हो गया है तैयार। देखिए इसको अच्छी तरीके से छान लेंगे और रगड़ रगड़ के धो लेंगे फ्रेश पानी से। और ये अच्छी तरीके से धुल जाता है, बिल्कुल भी नहीं बहता नीचे। तो हो गया बन के पनीर तैयार। आप इसके भुर्जी या फिर पराठे बना के रेडी कर सकते हो, जैसे आप पनीर का कोई भी रेसिपी बनाते हो तो। और इधर घी भी ऑलमोस्ट अब होने को आ रहा है, तो इसको भी अच्छी तरीके से नीचे से चला लेंगे, क्योंकि ताकि ये नीचे से जल नहीं जाए, फटे नहीं। तो लगभग 500 ग्राम घी बन के 15 दिन में तैयार होने वाला है। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है। और आप भी एक मलाई से तीन चार तरह की रेसिपी आप बना के तैयार कर सकते हो। तो ऑलमोस्ट देखिए इसमें कलर भी आ रहा है और पूरे घर में इस घी की खुशबू फैल रही थी। तो ये भी हो गया है तैयार। इस स्टेज में आप इसको उतार के नीचे रख लीजिए और इसका ये जो झाग हो रहा है इसको थोड़ा थोड़ा साइड करते जाइए। अब जब ठंडा हो जाए तो आप इसको इस तरीके से एक छलनी लीजिए और पतले जाली वाले छलनी लीजिए और इसको छान लीजिए। मोटे वाले बिल्कुल नहीं लीजिए, क्योंकि इसका जो ये मावा है ये नीचे घी में भी जा सकता है। तो इसको अच्छी तरीके से मैं छान ले रही हूँ। तो हो गया ये देखिए घी बन के तीसरा रेसिपी तैयार। एक बटर को रख सकते हो, एक ये पनीर बन गया, एक ये घी बन गया और एक ये मावा बन के तैयार हो गया। आप इसको चूरा फ्राई करके खा सकते हो या फिर ऐसे भी चीनी मिला के खा सकते हो या फिर कोई मिठाई भी इसकी बना सकते हो। मैंने एक मिठाई बनाया जो कि आप लोगों से अभी शेयर नहीं किया है, तो आप बताना आप लोग कैसे घी निकालते हो। तो इसका हनी का एक बोतल था जिसको कि मैंने साफ़ करके रखा था, उसको मैं अच्छी तरीके से साफ़ करके रख ले रही हूँ। बताइए कैसा लगा। बाय।